Welcome back to my channel viewers. इस वीडियो में हम लोग कुछ और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे उर्दू में। रीट की प्रिपरेशन कर रहे थे तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो कोई भी रीट की प्रिपरेशन कर रहा है और वो उर्दू पढ़ना चाहता है तो इस वीडियो को ज़रूर देखें। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन के साथ। सबसे पहला यहाँ पे जो सवाल है वो है उर्दू किस ज़बान का लफ्ज़ है। तो ध्यान रखिएगा जो उर्दू है वो तुर्की ज़बान का लफ्ज़ है। काफ़ी लोग कंफ्यूज रहते हैं अरबी ज़बान में और तुर्की ज़बान में। तो जो उर्दू है वो तुर्की ज़बान का लफ्ज़ है। उर्दू में बहुत सारी ज़बानों के अल्फाज हैं। उर्दू में आपको अरबी, फ़ारसी, हिंदी, तुर्की इन सभी के अल्फाज पढ़ने को मिलेंगे। तो यहाँ पे जो ऑप्शन थर्ड दिया है तुर्की, वो बिल्कुल सही है, तुर्की ज़बान का लफ्ज़ है। क्वेश्चन नंबर टू है बच्चों को ज़बान सिखाने के लिए आसान तरीका क्या है। पहला है तस्वीरों के ज़रिए, सेकंड है किताबें पढ़कर, या फिर थर्ड है रेडियो सुनकर, या फिर फोर्थ है तख्ती तख्ती लिखकर यानी तख्ती पर लिखकर। तो यहाँ पे जो ऑप्शन वन दिया है वो बिल्कुल सही है, तस्वीरों के ज़रिए, क्योंकि यहाँ पे छोटे बच्चों की बात कही जा रही है इसलिए यहाँ पे ऑप्शन वन बिल्कुल सही होगा। अब तो बुक्स भी ऐसी ऐसी मतलब बनाई जा रही हैं जिसमें पिक्चर ज़्यादा लगाई जाएं ताकि बच्चे रुचिपूर्ण तरीके से सीखें। तो यहाँ पे जो ऑप्शन वन है वो करेक्ट है। अगला जो क्वेश्चन नंबर थ्री है वो है तुलबा की सलाहियत का अंदाज़ा किस तरह किया जाए। पहला है बस्ते का वज़न देखकर, बिल्कुल भी नहीं, बल्कि अब तो ऐसा रूल है जिसमें बर्डन कम हो बस्तों का। सेकंड है सबक पढ़वा कर, या फिर थर्ड है उनका चेहरा देखकर, या फिर फोर्थ है डांट डपट कर। तो यहाँ पे सिंपल आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, सबक पढ़वा कर। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्थ, वो है बच्चों को पढ़ाने के लिए किस तरह आमादा किया जाए। पहला है उन पर सख्ती की जाए, या फिर सेकंड ऑप्शन है उनके सरपरस्तों, सरपरस्तों यानी कि उनके पेरेंट्स गार्जियन से शिकायत की जाए, या फिर थर्ड है बच्चों को आगे बढ़ाने में उनकी इमदाद, इमदाद यानी कि उनकी मदद की जाए, उनकी उनको सहाय सहायता दी जाए और मशवरों को अहमियत दी जाए, यानी कि बच्चा जो अनुभव कर का करके आया है और जो बता रहा है उसकी उसको अहमियत दी जाए, या फिर फोर्थ है उनके हाल पर छोड़ दिया जाए। तो यहाँ पे जो ऑप्शन थ्री है वो बिल्कुल सही है, बच्चों को आगे बढ़ाने में उनकी मदद और मशवरों को अहमियत दी जाए। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, वो है तदरीस का माकूल गर क्या है। माकूल गर, माकूल गर मतलब होता है अगर हिंदी में समझे तो उचित यानी कि मुनासिब।
तो यहाँ पे पूछा है तदरीस का माकूल क्या, माकूल गर क्या है। पहला ऑप्शन दिया है आसान से मुश्किल की तरफ चलें, या फिर सेकंड है तुलबा को उनके हाल पर छोड़ दें, या फिर थर्ड है सबक की मुश्किलात से आगाह करें, या फिर फोर्थ है मुंतकी, मुंतकी यानी कि हिकमत वाला, मुंतकी अंदाज़ इख्तियार करें। तो यहाँ पे जो ऑप्शन वन है वो बिल्कुल सही दिया है, बच्चों को पहले आसान चीज़ बताएं फिर उसके फिर उसके बाद मुश्किल चीज़ की तरफ चलें। जैसे कि बच्चों को पहले पेड़ के बारे में बताएं कि ये पेड़ है, फिर उसके पार्ट्स के बारे में बताएं, जैसे कि ये ये लीफ है, ये स्टेम है, ये रूट है, ये फ्लावर है, इस तरह से। तो यहाँ पे जो ऑप्शन वन है वो बिल्कुल सही है, आसान से मुश्किल की तरफ चलें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, वो है पंजाब की उर्दू, ये एक बुक का नाम है, पंजाब की उर्दू किसकी लिखी हुई किताब है। पहला जो है वो है हाफिज़ महमूद शिरानी, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है हाफिज़ महमूद महमूद शिरानी, या फिर सेकंड जो है वो है मसूद मसूद हुसैन खान, या फिर थर्ड है रशीद हुसैन खान, या फिर फोर्थ है संती सिंती सिंती कुमार चटर्जी। तो यहाँ पे जो सही जवाब है वो है पहला ऑप्शन, यानी कि हाफिज़ महमूद शिरानी ने पंजाब की उर्दू बुक लिखी। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, वो है तुलबा का तलफ़्फ़ुज़ किस तरह बेहतर होगा। तुलबा का तलफ़्फ़ुज़ यानी कि स्टूडेंट का प्रोनाउंसिएशन किस तरह बेहतर होगा। पहला है सबक की बुलंद ख्वानी, यानी कि लेसन को अगर आप ओरल तरीके से बुलंद तरीके से पढ़वाएंगे तब उसका तलफ़्फ़ुज़ ठीक होगा, या फिर सेकंड है सबक की नकल करना, या फिर थर्ड है मुश्किल अल्फाज की मायने लिखना, या फिर फोर्थ है किसी तरह नहीं। तो यहाँ पे जो ऑप्शन वन है वो बिल्कुल सही है, सबक की बुलंद ख्वानी, यानी कि बुलंद ख्वानी अगर आप करवाएंगे तो बच्चे का तलफ़्फ़ुज़ दुरुस्त होगा, इसलिए यहाँ पे जो ऑप्शन वन है वो बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर एट्थ है तुलबा से क्या अमली काम कराया जाए। अमली काम यानी कि प्रैक्टिकली वर्क क्या कराया जाए। पहला है मैदान में खेलने के लिए कहा जाए, सेकंड है नज़में या कहानियाँ सुनी जाएं, या फिर थर्ड है तस्वीरें बनवाई जाएं, या फिर फोर्थ है सबक सुनाया जाए। तो यहाँ पे जो सेकंड ऑप्शन दिया है वो बिल्कुल सही है, नज़में या कहानियाँ सुनी जाएं, यानी कि ऑप्शन सेकंड करेक्ट है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, कौन सा लफ्ज़ सही है। यहाँ पे ख़ास की आपको स्पेलिंग दी है, चार तरीके से बताया गया है, इसमें से आपको पहचानना है कि कौन सा करेक्ट लफ्ज़ है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन थ्री है, जो स्वाद से लिखा है वो बिल्कुल सही है, ख़ास। क्वेश्चन नंबर जो टेन है वो है एराब किसे कहते हैं। हम लोग पढ़ चुके हैं इससे पहले वाली वीडियो में कि एराब किसे कहते हैं, ज़ेर ज़बर पेश को एराब कहते हैं। तो यहाँ पे जो ऑप्शन वन दिया है वो है अरब में रहने वालों को, या फिर सेकंड है अरबी ज़बान को, या फिर थर्ड है अरब की एक सवारी का नाम है, या फिर फोर्थ है ज़ेर ज़बर पेश की अलामतें। तो यहाँ पे जो ऑप्शन फोर है वो बिल्कुल सही है, ज़ेर ज़बर पेश की अलामतें।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, तशदीद लग, लगे अल्फाज क्या कहलाते हैं? अगर आपको नहीं पता है तो तज, तशदीद लगे अल्फाज कौन से होते हैं? जो हर्फ दो बार पढ़ा जाता है लेकिन लिखा केवल एक बार जाता है, उस हर्फ पर एक निशान लगाया जाता है, उसे तशदीद कहते हैं। जैसे कि यहाँ पे है मुद्दा, तो मुद्दा यहाँ पे दाल जो वर्ड है वो दो बार पढ़ा जा रहा है, इसलिए यहाँ पे हम लोग एक निशान लगाते हैं। इसे क्या बोलते हैं? इस निशान को, इस निशान को तशदीद बोलते हैं। और जिस हर्फ पर ये निशान लगा होता है उसे मुशद्दद बोलते हैं। तो ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे क्या बोला है, तशदीद लगे अल्फाज क्या कहलाते हैं? पहला जो है वो है मुशद्दद, सेकंड है मुसद्दस। तो यहाँ पे जो ऑप्शन वन है वो बिल्कुल सही है, मुशद्दद कहते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, और वो की कौन से हुरूफ कहलाते हैं? पहला है हुरूफ, यहाँ पे जो लिखा है हुरूफ अतफ़, सेकंड है अबजद, थर्ड है इफ़त फ़हाम, हुरूफ इफ़त फ़हाम, या फिर फोर्थ है हुरूफ तहजी। तो यहाँ पे जो वन ऑप्शन है वो बिल्कुल सही है, हुरूफ अतफ़। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, वो इस्म जिससे किसी खास इस्म, अगर आप इंग्लिश में समझे तो नाउन को इस्म कहते हैं, हिंदी में समझे तो संज्ञा संज्ञा कहते हैं। तो वो इस्म जिससे किसी खास शख्स, जगह या किसी खास चीज़ का नाम समझा जाए उसे क्या कहते हैं? उसे प्रॉपर नाउन कहते हैं इंग्लिश में। प्रॉपर नाउन को उर्दू में इस्म मारफा कहते हैं, जो कि ऑप्शन वन दिया है, इस्म मारफा बिल्कुल करेक्ट है। इस्म मारफा क्या होता है? जिससे किसी खास शख्स, खास जगह या किसी खास चीज़ का नाम समझा जाए। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, दर्ज ज़ैल में ज़मीर, देखिए ज़मीर क्या होता है इंग्लिश में समझेंगे तो ज़मीर को प्रोनाउन कहते हैं। ज़मीर मुतकल्लिम, मुतकल्लिम क्या होता है? मुतकल्लिम यानी कि बात करने वाला। आपने पढ़ा होगा प्रोनाउन में फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन। फर्स्ट पर्सन जो बात कहता है, सेकंड पर्सन जो बात सुनता है और थर्ड पर्सन जो बात जिसके बारे में बात कही जाती है। तो यहाँ पे आपसे पहले पर्सन की बात करी जा रही है, यानी कि बात करने वाले की, मुतकल्लिम की। तो यहाँ पे यहाँ पे जो ऑप्शन दिया है, पहला ऑप्शन दिया है वो और उनको, या फिर सेकंड है तो तुम, या फिर थर्ड है मैं हम। तो यहाँ पे जो थर्ड दिया है मैं हम, वो है मुतकल्लिम, यानी कि ज़मीर मुतकल्लिम कौन है इनमें से? मैं और हम, यानी कि फर्स्ट पर्सन, बात करने वाले की, बात करने वाला। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, आग बगूला होना। आग बगूला होना यानी कि बहुत गुस्से में होना। तो यहाँ पे पूछा गया है आग बगूला होने का मतलब है, पहला है आग जलाना, सेकंड है बहुत खफा होना, जो कि बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है, बहुत खफा होना यानी कि बहुत गुस्सा होना। आग बगूला होने का मतलब होता है बहुत खफा होना, ऑप्शन टू।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, नाच ना आ, नाच ना जाने आंगन टेढ़ा क्या है? मुहावरा है, कहावत है, तशबीह है या इश्तियारा है? तो ये एक कहावत है, यानी कि ऑप्शन वन इसका सही होगा। उसके बाद यहाँ पे एक पैरा दिया हुआ है, इस पैरे से रिलेटेड आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो चलिए उसे सॉल्व करते हैं। दर्ज ज़ैल इक़्तिबास को पढ़कर नीचे लिखे गए सवालात के जवाब दीजिए। वो घबरा कर फिर खिड़की की तरफ दौड़ा, उसके पट पट यानी कि जो खिड़की में पटरे लगे होते हैं, लकड़ी के लगे होते थे, आजकल हर तरह तरह से बन रही हैं खिड़कियाँ। तो यहाँ पे वही बताया गया है कि उसके पट खोले तो देखा कि आसमान साफ है, आंधी थम गई है, घटा खुल गई है, तारे निकल आए हैं, उनकी चमक से अंधेरा भी कुछ कम हो गया है। वो दिल बहलाने के लिए तारे तारों भरी रात को देख रहा था कि यकायक उसको आसमान के बीच में एक रोशनी दिखाई दी और उसमें एक खूबसूरत दुल्हन दिखाई दी। उसने टकटकी बांधकर उसे देखना शुरू किया। ज्यों-ज्यों वो उसे देखता था वो करीब आती जाती थी, यहाँ तक कि वो उसके बहुत पास आ गई। इस तरह से यहाँ पे एक पैरा दिया है। इसके बाद जो इससे क्वेश्चंस उन्होंने पूछे हैं उसको देखते हैं। पहला जो क्वेश्चन है वो है आंधी थम गई है में फेल किस लफ्ज़ से ज़ाहिर होता है। अगर आप फेल के बारे में अगर आप नहीं जानते हैं, आपने नहीं पढ़ा है, तो इससे पहले वाली वीडियो देखिए रीट की, उसमें फ़ेल को पूरा डिस्क्राइब किया गया है कि फ़ेल क्या क्या होता है, उसकी कितनी किस्में होती हैं। तो यहाँ पे पूछा गया है आंधी थम गई है में फ़ेल किस लफ्ज़ से ज़ाहिर होता है। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन दिया है थम गई, सेकेंड ऑप्शन दिया है आंधी, थर्ड ऑप्शन दिया है गई है, या फिर फोर्थ ऑप्शन दिया है कोई नहीं। तो यहाँ पे आंधी थम गई है में फेल है थम गई, यानी कि ऑप्शन वन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू इस पैराग्राफ से दर्ज ज़ैल में से मुअन्नस लफ्ज़ कौन सा है? मुअन्नस यानी कि फेमिनिन वर्ड कौन सा है? पहला है आसमान, सेकंड है खिड़की, थर्ड है अंधेरा या फिर फोर्थ है पट। तो यहाँ पे जो खिड़की वर्ड है वो मुअन्नस लफ्ज़ है, यहाँ पे जो ऑप्शन टू है वो बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर जो थ्री है वो है वो घबरा कर खिड़की की तरफ दौड़ा में मफऊल कौन है। अगर आप मफऊल नहीं जानते हैं तो जब जब आप ये वीडियो देखेंगे जिसमें फ़ेल के बारे में मैंने डिस्क्राइब किया है, इससे पहले वाली वीडियो उसमें मफऊल के बारे में भी डिस्क्राइब किया है। मफऊल क्या होता है बेसिकली आप समझिए ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट यानी कि जैसे कि एग्जाम्पल के द्वारा हम लोग समझेंगे, जैसे कि राम ने श्याम को पीटा, तो जो यहाँ पे राम वर्ड है वो क्या है, वो फाइल है, और जो श्याम है वो क्या है, वो मफऊल है। तो यहाँ पे क्या है, वो घबरा कर खिड़की की तरफ दौड़ा, तो यहाँ पे जो खिड़की वर्ड है वो मफऊल है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन दिया है खिड़की, थर्ड ऑप्शन दिया है वो बिल्कुल सही है, वो मफऊल है। खिड़की, वो घबरा कर खिड़की की तरफ दौड़ा, तो खिड़की जो है वो मफऊल है।
अगला जो है वो है क्वेश्चन नंबर फोर, वो करीब आती जाती थी में फ़ाइल कौन है? तो अभी हम लोगों ने समझा कि फ़ाइल क्या है, जैसे कि राम ने श्याम को पीटा तो जो राम था वो फ़ाइल था, तो यहाँ पे क्या है, वो करीब आती जाती थी, तो वो करीब आती जाती थी में वो जो वर्ड है वो फ़ाइल है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन वन दिया है वो वो बिल्कुल सही है, वो फ़ाइल है। क्वेश्चन नंबर जो फिफ्थ है वो है अंधेरा कुछ कम हो गया है में कौन सा फेल है? पहला है फेल मुस्तकबिल है, सेकंड है फेल हाल है, या फिर थर्ड है फेल माजी है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे क्या है, अंधेरा कुछ कम हो गया है तो इसमें जो फेल है वो फेल माजी है, यानी कि ऑप्शन जो थ्री है वो बिल्कुल सही है, फेल माजी। इस तरह से इस वीडियो में आज हम लोगों ने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करे हैं। अगर ये आपको अच्छी लगी हो वीडियो, आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, इस वीडियो को, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें।